हेलो गाईज आज मैं आपको पताऊंगा उल्लू की कुछ इंट्रेस्टिंग बात है जो आपको साइधी मालूम पतो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप सुमिछ सैनी आईक्यू चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो लगबग एक हजार चुमें खा सकता है फैक्ट लंबर चार उल्लू अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक गुमा सकता है दोनों तरफ 135 डिग्री गुमा सकता है इसका मतलब यदि आप इसके पीछे भी खड़े है तो ये अपना बिना सरीर हिलाए सिर्फ गर्दन गुमा कर फैक्ट लंबर चैन धर्ति का जो सबसे बड़ा उल्लू है उसका पंक 5 फिट लंबर होते हैं ग्रेट होंड नाम का इस उल्लू का वज़न 2.5 किलो तक हो सकता है फैक्ट लंबर साथ उल्लू अपने ताकतवार बच्चे को सबसे पहले खाना खिलाता है और कमजोर बच्च को देखता नहीं बल्कि उनकी आवाज सुनकर पकड़ते हैं फैक्ट लंबर 9 उल्लू की आखे उसके दिमाग जितने बड़ी होती है जो कभी हिलती नहीं है बल्कि एक जंगर फिक्स रहती है फैक्ट लंबर 10 उल्लू दिन में नहीं बल्कि रात में जाकता है फैक्ट इंसानी बाइट के बराबर है फैक्ट लंबर 13 उल्लू चुहें साब गिलहरी मचली से लेकर दूसरे उल्लू को भी खा सकता है ये लगबच 30 साल जीते है फैक्ट लंबर 14 यूके में आप उल्लू को पाल सकते है लेकिन USA में नहीं और भारत में इसका सिकार करना भी गयर का उल्लू प्राचिन समय से ही पॉपुलर है फ्रांस में 30,000 साल पुराने पेंटिंग पर उल्लू चुपावा मिला है फैक्ट लंबर 16 उल्लू उड़ते समय बिल्कुल भी आवाज नहीं करते है क्योंकि इनके पंग का उपरी हिस्सा एक मुलायम च्खाल बना होता है जो हवा को अपने अंदर से गुजनने देते है तो जब हवा टकराती ही नहीं तो अवाज कैसे आएगी फैक्ट लंबर 17 उल्लू किसी भी वस्तू का 3D इमेज देख सकता है यानि कि वे किसी भी वस्तू को लंबाई चोड़ाई वे उचाई तीनों देख सकता है फैक्ट लंब और इसके सरी के कई अंग दवाई बनाने में भी क्याम आते हैं और आजकल तो मलेशिया जैसे देशों में उल्लू का मास खाने की आदत भी चल रही है फैक्ट लंबर 19 उल्लू को दिन में धुनला और रात को साब दिखाई देता है फैक्ट लंबर 20 उल्लू रात के घने अ इंसानों से 100 गुना बैतर और 100 फिट दूर तक देख सकता है उम्मिन करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगे होगी तो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि उल्लू अंदेरे में कैसे देख लेता है और हम इंसान क्यों नहीं तो यह मैं आपको अगली वीड कराऊंगा और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो लाइक कर देना और में चैनल को भी सब्सक्राइब जरू कर देना जब तक के लिए जाइन बन्यमात्रम